Afternoon my friends, welcome back to my channel. I hope आप लोग को वीडियोज अच्छे लग रहे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम लोग कवर करने वाले हैं VLAN और Zone के बारे में। VLAN होता क्या है, कैसे हम लोग उसको Fortinet firewall पे कॉन्फ़िगर करते हैं और कैसे उसके थ्रू हम अपने local PC को internet से कम्युनिकेट कराते हैं। ठीक है, तो ये हमारा बेसिक रिक्वायरमेंट है, आज बेसिक लैब है, आज हम लोग इसके बारे में देखने वाले हैं। और उसके बाद देखने वाले हैं Zone का क्या वर्क होता है, Zone कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं हम लोग Fortinet firewall पे, तो हम लोग Zone के बारे में भी देखने वाले हैं। तो बेसिकली आज हम लोग दो टॉपिक कवर करने वाले हैं। ठीक है, VLAN क्या होता है और Zone क्या होता है और उसका क्या वर्क होता है, कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं हम लोग Fortinet पे। तो ये टॉपिक मैं स्टार्ट करने के पहले मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि जो हमारा Fortinet firewall पे firewall है उस पे डिफरेंट टाइप के Logical interface होते हैं, like one arm sniffer, VLAN, loop back. तो ये सारे के बारे में हम लोग वन बाई वन करके पढ़ने वाले हैं। बट आज जो हम लोग कवर करने वाले हैं वो है हमारा VLAN। तो VLAN बेसिकली होता क्या है, VLAN with the help of VLAN आप क्या कर सकते हो, लेयर टू पे क्या कर सकते हो, नेटवर्क को डिवाइस कर सकते हो, वन ब्रॉडकास्ट डोमेन को टू ब्रॉडकास्ट डोमेन में डिवाइड कर सकते हो। और उससे फायदा क्या होगा, जो आपका मान लो कि एक ये ब्रॉडकास्ट डोमेन हो गया आफ्टर डिवीजन और ये दूसरा ब्रॉडकास्ट डिवीजन हो गया, ठीक है, ये दो ग्रुप हो गए आफ्टर डिवीजन। ये इसको मैंने VLAN 10 में रख दिया और इसको मैंने VLAN 20 में रख दिया। तो ये क्या होगा कि बाय डिफॉल्ट VLAN 10 जो होगा वो 20 से ये नहीं कर पा, 20 के रिसोर्सेस को ये नहीं कर पाएगा, और जो VLAN 10 होगा वो VLAN 10 20 वाले को नहीं कर पाएगा और VLAN 20 10 वाले को नहीं कर पाएगा। ठीक है, उसके लिए हमें अलाउ करना पड़ेगा। तो ये था, ये तो था VLAN के बारे में बेसिक। मैं थ्योरी बहुत ज़्यादा कवर नहीं करने वाला हूँ क्योंकि हमारा मेन मोटो क्या है कि कैसे हम लोग Fortinet firewall पे VLAN को कॉन्फ़िगर करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मैं अपना टोपोलॉजी आपको समझा देता हूँ एक बार। मैंने दो ग्रुप ले रखे हैं बेसिकली। पहला जो ग्रुप ले रखा है वो मैंने VLAN 10 ले रखा है, जो कि मैंने एच आर ग्रुप को दे रखा है। उसमें मैंने एक VPC ले रखा है और VPC को जो मैंने आईपी दिया है one ninety two one sixty eight one dot ten. आप ये 8 को भूल जाओ, ये टाइपिंग मिस्टेक है, ये यहाँ पे आप स्लैश ट्वेंटी फोर, ठीक है। और जो इसका सबनेट है वो मैंने ले रखा है one ninety two one sixty eight one dot zero, ठीक है। और जो गेटवे आईपी मैंने ले रखा है, मतलब firewall पे जो मैंने, मैं VLAN interface क्रिएट करूंगा उसके लिए मैंने ले रखा है one ninety two one sixty eight one dot hundred, ठीक है। अब दूसरा जो ग्रुप ले रखा है वो, वो मैंने ले रखा है VLAN 20 और उसको मैंने किसको असाइन कर रखा है, उसका नाम क्या दे रखा है, IT, ठीक है, IT group दे रखा है। और उसको जो सबनेट मैंने असाइन कर रखा है उस पर वो जो है वो हमारा है one ninety two one sixty eight two dot zero slash twenty four का। सेम मैंने जो PC को आईपी असाइन कर रखा है वो कर रखा है डॉट टेन एंड गेटवे का जो आईपी असाइन कर रखा है डॉट हंड्रेड। और ये जो हमारा वैन पार्ट है, जो यहाँ पे मैंने क्या रखा है, एक ये ले रखा है मैनेजमेंट जो हमारा ये रहता है, एडाप्टर रहता है, मैनेजमेंट एडाप्टर ले रखा है, और उसका आईपी जो होगा हमारा 192.168.136.0/24 में रहेगा। कैसे रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे मैंने ले क्या रखा है। ये देखिए मैंने क्या ले रखा है, मैनेजमेंट ले रखा है, ठीक है। और यही आईपी सबनेट कैसे आ रहा है, तो उसके लिए आप जाओगे बेसिकली अपने इसमें वीएम में, वर्चुअल नेटवर्क में, और ये वीएम नेट 8, ये देखो वीएम नेट 8 जो हमारा एडाप्टर है उसके लिए आईपी क्या असाइन है 168.136। तो मेरे लिए ये है, आपका अगर नेक्स्ट हॉप देखना है तो वो यहाँ पे आप नेट सेटिंग पे क्लिक करोगे तो ये आपको गेटवे दिखा देगा। तो इसलिए मैंने गेटवे रखा है 136.2, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आ रहा आ गया होगा। आपके सिनेरियो में ये डिफरेंट हो सकता है, तो इसलिए आप इसको ध्यान रखो, इसलिए मैंने ये बताया, ठीक है। तो आइए लैब स्टार्ट करते हैं। लैब स्टार्ट करने के पहले मैं क्या करता हूँ कि अपना जो local PC है, पीसी पे मैं आईपी डाल देता हूँ वीपीसी पे। तो इस पे मैंने आईपी क्या दे रखा है, ये एक सेकंड मैं यहाँ पे थोड़ा चेंज कर देता हूँ, आप लोग को कंफ्यूजन रहेगा। ये 108 नहीं है, मैं यहाँ पे जो आईपी दे रहा हूँ वो टेन स्लैश ट्वेंटी फोर का आईपी दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वीपीसी पे जब भी आप आईपी देने जाते हो तो सिंपल कमांड होता है, आप आईपी दो one ninety two one sixty eight one dot ten, ठीक है, स्लैश ट्वेंटी फोर, और गेटवे हमारा क्या होगा one ninety two one sixty eight one dot hundred enter, ठीक है। तो ये आईपी असाइन हो गया वीपीसी को। अब मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले अपने ये स्विच पे चलता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आर वन है, लेकिन आप ये कंफ्यूज मत होना, ये मैंने क्या रखा है, स्विच ले रखा है, ठीक है। ये देखो स्विच लिख के आ रहा है ना। तो इनेबल कॉन्फ़िग टी, सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इस पे VLAN कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। जो हमारा ये वन बाई जीरो है, इसको मैंने किस में रखा है, VLAN 10 में, ठीक है। तो इंटरफेस इथरनेट जीरो बाई वन, और इसको नेम इस, इस पे ये देंगे, सॉरी पहले हम लोग ने तो VLAN तो क्रिएट ही नहीं किया, तो पहले हम लोग VLAN क्रिएट कर लेते हैं, VLAN 10, ओके, एंड इसका नेम जो है, नेम हम लोग दे देंगे क्या, एच आर, एच, एच आर हमने नाम दे दिया, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, दूसरा VLAN क्रिएट करेंगे, VLAN 20, और उसको नेम क्या दे देंगे, IT, ठीक है। तो दो VLAN हमने कर, ये कर लिया, कॉन्फ़िगर कर लिया। अब हम लोग जाते हैं इंटरफेस पे, इंटरफेस असाइन करते हैं सिंपली, कौन से VLAN को कौन सा इंटरफेस असाइन करना है वो हम लोग करते हैं। तो config T interface E zero by one okay इसको क्या देना है हमें, स्विच पोर्ट एक्सेस। हमारा कमांड क्या रहेगा, स्विच पोर्ट एक्सेस और कौन सा VLAN, VLAN 10। ओके, सेकेंड जो हमारा ये रहेगा इंटरफेस रहेगा जीरो बाई टू रहेगा और इस पे हम लोग कमांड क्या देते हैं, स्विच पोर्ट एक्सेस और VLAN कौन सा, यहाँ पे हम लोग VLAN 20। तो ये इंटरफेस को हमारा VLAN असाइन हो गया है। अब देखिए एक चीज और है, यहाँ से आप क्या कर रहे हो, ये जो हमारा VPC और विंडो पीसी ये दोनों दो डिफरेंट में VLAN में है। ये जो हमारा इंटरफेस है ये दो डिफरेंट VLAN में है और ये दोनों डिफरेंट VLAN का जो ट्रैफिक है वो किस पे आने वाला है, ई जीरो बाई जीरो। तो ई जीरो बाई जीरो को हमें क्या बनाना पड़ेगा, ट्रंक बनाना पड़ेगा। तो आइए ई जीरो बाई जीरो का कॉन्फ़िगरेशन कर लेते हैं। Config T interface E zero by zero. अब इसको क्या करेंगे, स्विच पोर्ट ट्रंक इनकैप्सुलेशन और डॉट वन क्यू लेंगे। डॉट वन क्यू क्यों ले रहे हैं, क्योंकि सामने हम लोग जो कम्युनिकेट करा रहे हैं ये fortigate है, सिस्को नहीं है। वो आईएसएल आप लोग है तो वो सिस्को के लिए रहता है, सिस्को प्रोप्राइटरी रहता है। डॉट वन क्यू जो रहता है वो डिफरेंट वेंडर सपोर्ट करता है, ठीक है। तो इसलिए हम लोगों ने पहले इसका ये चेंज इनकैप्सुलेशन प्रोटोकॉल चेंज कर दिया डॉट वन क्यू। और इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इसमें इसको क्या बनाना है, हमें ट्रंक बनाना है। तो switch port mode trunk, okay. तो अब देखिए अब हमारा क्या हुआ कि स्विच का कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब हम लोग चलते हैं firewall पे। firewall को पहले देखते हैं firewall ऑन हुआ कि नहीं। तो मैं एंटर करता हूँ, firewall हमारा ऑन हो गया। मैंने आपको बता रखा है इसका जो डिफ़ॉल्ट आईडी होता है वो एडमिन होता है और फर्स्ट टाइम पासवर्ड कुछ भी नहीं रहता है, तो सिंपली एंटर कीजिए। अब ये न्यू पासवर्ड पूछ रहा है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, वन टू थ्री सेट कर रहा हूँ, वन टू थ्री आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। अब मैं चेक करता हूँ, बाय डिफॉल्ट जो हमारा पोर्ट वन होता है वो क्या होता है, डीएचसीपी में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे डीएचसीपी के थ्रू आईपी ऑलरेडी असाइन हो गया होगा, बट अपने को पता नहीं है कि कौन सा आईपी असाइन हुआ है। तो मैं वो चेक करता हूँ। चेक करने के लिए कमांड क्या होता है, show system interface and question mark, ठीक है। तो ये देखिए जो हमारा पोर्ट वन है वो डीएचसीपी में है और इसको आईपी जो असाइन हुआ है वो 155, ठीक है। तो आइए इसको क्या करते हैं, firewall को हम लोग जीयूआई के थ्रू एक्सेस करते हैं। तो आईडी हमारा था एडमिन एंड पासवर्ड क्या था वन टू थ्री, ओके। तो ये firewall हमारा लॉगिन हो गया। फर्स्ट टाइम लॉगिन हो रहा है इसलिए कुछ सेटिंग्स पूछ रहा है। मैं क्या कर रहा हूँ, इसका जो नेम है वो मैं चेंज, चेंज कर रहा हूँ, मैं एफ जी एफ डब्ल्यू कर दे रहा हूँ। इसका जो होस्ट नेम है, ओके।
don't show okay, ठीक है। तो ये हमारा firewall लॉगिन हो गया है। अब कोई भी अगर आप firewall पे जा रहे हो तो उस पर बेसिकली क्या क्या कॉन्फ़िगर करना रहता है। अगर कोई भी चीज़ आपको करना है तो सबसे पहले क्या करना है, इंटरफेस कॉन्फ़िगर करना है। उसके बाद क्या कॉन्फ़िगर करना है, डीएनएस कॉन्फ़िगर करना है। उसके बाद क्या रहेगा अपना, राउटिंग रहेगा। इसके पहले क्या रहेगा, नेट रहेगा। नेट हम लोग क्या कर रहे हैं, डिफॉल्ट वाला यूज कर रहे हैं। इसके बाद राउटिंग रहेगा और राउटिंग के बाद क्या रहेगा, पॉलिसी रहेगा। और हमारा जो टॉपिक है उसमें क्या है, VLAN एंड Zone, ठीक है। तो पहले सबसे पहले VLAN होता क्या है, एक Logical interface होता है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, वो Logical interface क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो आइए सबसे पहले Logical interface VLAN क्रिएट करते हैं और उसके बाद उस पर आईपी असाइन करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, VLAN क्रिएट करने के लिए सिंपली नेटवर्क में जाएंगे, इंटरफेस में जाएंगे और यहाँ पे देखिएगा ये सारे जो इंटरफेस है हमारे फिजिकल इंटरफेस हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि न्यू इंटरफेस क्रिएट करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट न्यू पे क्लिक करेंगे, इंटरफेस पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद ये देखिए ओपन हो गया। तो हमें इसको क्या नाम देना है, VLAN 10 हम लोग क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। एलियास आप कुछ भी नाम दे सकते हो, कुछ भी, क्या इसको VLAN 10 को हमने क्या असाइन कर रखा है, जो हमने असाइन कर रखा है उसके हिसाब से देंगे। VLAN 10 को हमने एच आर असाइन कर रखा है, ठीक है। तो इसका नाम हम लोग देंगे एच आर। एंड जो VLAN ID है हमारा, आईडी हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, VLAN ID 10 यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब आईपी, आईपी का बात हुआ तो आईपी हम लोगों ने क्या असाइन कर रखा है VLAN 10 के लिए, one ninety two one sixty eight one dot zero slash twenty four, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, सेम आईपी असाइन करता हूँ, one ninety two one sixty eight one dot zero slash twenty four, okay, hundred. ये हमारा इंटरफेस पे आईपी क्या है, 100, ठीक है। तो मैंने आईपी असाइन कर दिया और टेस्टिंग पर्पस के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, इस पे पिंग अलाउ कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमारा कॉन्फ़िगरेशन हो गया। जो VLAN का प्रोटोकॉल रहेगा वो क्या डॉट वन क्यू रहेगा, क्योंकि हमने सामने वाले स्विच पे भी क्या किया है, डॉट वन क्यू ये किया है। तो ये हमारा VLAN 10 बन गया। इंटरफेस, सॉरी इंटरफेस कौन सा है आपका, अगर आप इसमें जा रहे हो तो इंटरफेस हम लोग कौन सा यूज कर रहे हैं, पोर्ट 2, ठीक है। तो हमने क्या किया, पोर्ट 2 सेलेक्ट कर लिया, ओके, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे अगर आप पोर्ट 2 पे जाओगे, अगर इस पे क्लिक करोगे तो देखो हमारा एक VLAN बन के आ गया है। तो हम लोग क्या करते हैं, दूसरा VLAN बनाते हैं हमारा, इंटरफेस पे जाएंगे और यहाँ पे क्या नाम देंगे, VLAN 20। ये हमारा दूसरा VLAN हो गया। इसका एलियास क्या दे रखा है हमने, इसको आईटी को असाइन कर रखा है। इंटरफेस क्या रहेगा, VLAN प्रोटोकॉल क्या रहेगा, आठ सौ दो, eight zero two dot one Q, ठीक है। इंटरफेस कौन सा रहेगा, फिर से हमारा पोर्ट 2 एंड VLAN आईडी क्या रहेगा, तो इसको हमने क्या असाइन कर रखा है, 20, ठीक है। हमारा आईपी क्या रहेगा, आईपी रहेगा One ninety two one sixty eight two dot hundred slash twenty four, ठीक है। और पिंग के लिए हम लोग क्या करते हैं, टेस्टिंग के लिए पिंग अलाउ कर देते हैं, ओके। अब जब आप पोर्ट टू पे जाओगे तो एक चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, यहाँ पे देखो, जब आप पोर्ट टू पे जाओगे तो फिजिकल इंटरफेस पे, ये जो हमारा पोर्ट टू का जो फिजिकल इंटरफेस है उस पे हमने कुछ आईपी नहीं दिया है, फिर भी ये क्या करेगा, कम्युनिकेट करेगा। क्यों? क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी VLAN के थ्रू कम्युनिकेशन कराने जा रहे हैं। आप यहाँ पे आईपी दे सकते हो जस्ट टेस्टिंग पर्पस के लिए, क्योंकि पोर्ट टू रीचेबल है नहीं है, पिंगेबल है नहीं है, उसके लिए यहाँ पे आईपी आप दे सकते हो। बट अगर आप आईपी नहीं भी दोगे, अगर आप VLAN क्रिएट कर रहे हो और VLAN के थ्रू कम्युनिकेट करा रहे हो और फिजिकल इंटरफेस पे आईपी नहीं भी है, तो उससे कोई ये नहीं होगा, ठीक है। ये मैं सिर्फ FortiGate की बात कर रहा हूँ। तो आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। मैं क्या कर रहा हूँ, पोर्ट टू का नाम सिर्फ चेंज कर दे रहा हूँ। ये हम लोग क्या किसके लिए यूज कर रहे हैं, लैन के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। और इस पर मैं पिंग अलाउ कर दे रहा हूँ, हालांकि ना भी अलाउ करूँ तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम लोग हम लोग क्या कर रहे हैं, Logical interface यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा एच आर और I T दो Logical interface हो गया। अब मैं क्या करता हूँ, पोर्ट वन जो है इसको मैं नाम दे देता हूँ, पोर्ट वन हमारा वैन के लिए यूज हो रहा है, ठीक है। तो हमने क्या क्या कर लिया, हमने सबसे पहले VLAN क्रिएट कर लिया, इंटरफेस पे आईपी दे दिया। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, हमें डीएनएस क्रिएट करना है, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, डीएनएस कर रहा हूँ, डीएनएस पे जा रहा हूँ। अभी देखो, अभी जो बाय डिफॉल्ट होता है डीएनएस, वो क्या होता है, FortiGate सर्वर का डीएनएस यूज कर रहा होता है Fortinet में, ठीक है। मैं क्या करूंगा, स्पेसिफाई करूंगा और इसमें क्या करूंगा, ग्लोबल डीएनएस डाल दूंगा। इसके बारे में मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बना बता रखा है, इसलिए मैं थोड़ा इसको जल्दी ये कर रहा हूँ, ठीक है। और इसको अप्लाई कर देंगे तो ये हमारा क्या हुआ, डीएनएस कॉन्फ़िगर हो गया, ठीक है। डीएनएस कॉन्फ़िगर करने के बाद क्या होता है, नेट जो हमारा डिफॉल्ट नेट है वही यूज कर रहे हैं, तो नेट हमें करना नहीं है। फिर हमें क्या होता है, राउटिंग और पॉलिसी। राउटिंग, हम लोग राउटिंग पहले क्रिएट करते हैं। राउटिंग के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें नेटवर्क में जाना पड़ेगा। नेटवर्क में जाके और हम लोग यहाँ क्या कर रहे हैं, स्टैटिक राउटिंग यूज कर रहे हैं, ठीक है। स्टैटिक राउटिंग में क्या यूज करेंगे, क्रिएट न्यू सबनेट कोई भी हो, ठीक है। हमारा जो लोकल से आ रहा है, हमारा नेक्स्ट हॉप क्या होगा, one ninety two one sixty eight one thirty six dot two, ठीक है। कैसे होगा वो आप यहाँ पे देख लो। ये जो हमें हमारा firewall है, इसके लिए नेक्स्ट हॉप क्या है, हमने जो internet का एडाप्टर ले रखा है, internet के एडाप्टर पे कौन सा आईपी असाइन है, 136.2, मैंने आपको ऑलरेडी दिखा रखा है। तो ये मैंने नेक्स्ट हॉप आईपी ले लिया, ठीक है। अब कौन से इंटरफेस पे जा रहा है, तो वैन से हमारा जो ट्रैफिक पास आउट करेगा वो पोर्ट वन से पास आउट करेगा, ठीक है। तो पोर्ट वन हमने असाइन कर दिया।
ठीक है। तो ये हमारा क्या हुआ, राउटिंग कॉन्फ़िगर हो गया। कोई भी सबनेट आए उसको क्या करना है, हमें डॉट टू के तरफ फॉरवर्ड कर देना है, ठीक है। तो ये हमारा राउटिंग ये हो गया। अब हम लोग चलते हैं पॉलिसी एंड ऑब्जेक्ट में। तो firewall पॉलिसी में देखिए, अब यहाँ पे मैंने क्या किया है, इस पीसी पे अभी मैंने कोई आईपी नहीं कॉन्फ़िगर किया है। क्यों? जस्ट आपको कंफर्म करने के लिए मैंने क्या किया है, दोनों जो ये पीसी है इनको दो डिफरेंट इसमें रखा है, VLAN में रखा है, और हम लोग वन बाई वन कॉन्फ़िगर करके देखेंगे। पहले हम लोग इसके लिए देखेंगे और चेक करेंगे कि सेम पॉलिसी के थ्रू हमारा सेकेंड वाला सबनेट भी internet को एक्सेस कर पा रहा है कि नहीं। चूंकि हम लोग दो डिफरेंट VLAN यूज कर रहे हैं और दो डिफरेंट सबनेट यूज कर रहे हैं, ये सेम पॉलिसी में, एक पॉलिसी में दोनों एक्सेस नहीं कर पाएगा, ठीक है। दो इंटरफेस हम लोग यूज कर रहे हैं तो दो डिफरेंट हमें पॉलिसी बनाना पड़ेगा। अब उसका भी क्या सोल्यूशन है वो हम लोग बताएंगे। तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, इसका कम्युनिकेशन करा के देख रहा हूँ, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, पॉलिसी बनाता हूँ। सबसे पहले आप डिफॉल्ट पॉलिसी देख लो। जो डिफॉल्ट पॉलिसी होता है उसमें क्या होता है, इम्प्लिसिट डिनाई होता है, मतलब कि सब कुछ डिनाई होता है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, एक न्यू पॉलिसी बना रहा हूँ। उसमें क्या कर रहा हूँ, नेम जो दे रहा हूँ अलाउ VLAN 10 internet, ठीक है। आप अपने हिसाब से नाम दे सकते हो। इनकमिंग ट्रैफिक क्या होगा हमारा VLAN 10 के लिए एच आर, ठीक है। अलाउ VLAN 10, यहाँ पे मैं एच आर भी डाल देता हूँ, थोड़ा अच्छा रहेगा, नेमिंग से आपको पता चलेगा। तो हम लोग क्या कर रहे हैं अभी, एच आर को जो है, एच आर ग्रुप जो है उसको हम लोग internet से कम्युनिकेट कराएं। तो हमारा इनकमिंग इंटरफेस जो हुआ VLAN 10 हो गया और आउटगोइंग जो हुआ वो हमारा वैन हो गया। सोर्स क्या रहेगा, सोर्स में आप यूजर ये सब मतलब स्पेसिफाई कर सकते हो, बट हमें अभी फिलहाल क्या करते हैं, हम लोग डायरेक्ट ऑल ले रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हम लोग पॉलिसी बाद में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। फिर हम लोग क्या करेंगे, सोर्स ऑल लिया, डेस्टिनेशन ऑल लिया, और सर्विसेज भी आप मतलब क्या अलाउ करते करना चाहते हो, I C M P, F T P, वो अलाउ कर सकते हो, बट फिलहाल हम लोग क्या कर रहे हैं, ऑल अलाउ कर रहे हैं, ठीक है। और जब आप देखोगे तो यहाँ पे देखो ये डिफॉल्ट नेट ऑलरेडी इनेबल है, तो हम लोग वही यूज करने जा रहे हैं, नेट हम लोग कॉन्फ़िगर नहीं कर रहे हैं। तो ये हो गया हमारा पॉलिसी कॉन्फ़िगर। ओके करने के पहले मैं क्या करता हूँ, एक बार ट्राई करता हूँ कि हमारा जो वीपीसी है वहां से पिंग हो रहा है कि नहीं हमारा ग्लोबल आईपी, ठीक है। तो ये देखिए अभी क्या हो रहा है, अभी टाइम आउट आ रहा है, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, ओके कर रहा हूँ, और ओके करने के बाद मैं देख रहा हूँ, ये देखिए जैसे ही ओके किया मैंने, लास्ट वाला पैकेट पिंग आ गया। मैं फिर से आपको दिखाता हूँ एक बार, ये देखिए, तो इसमें क्या हुआ, internet हमारा रीचेबल हो गया। अब हम लोग चलते हैं, अभी हम लोगों ने क्या किया, तो अभी हमने firewall पे सब कुछ कॉन्फ़िगर कर रखा है और पॉलिसी जो है वो सिर्फ इसके लिए कॉन्फ़िगर कर रखा है, ये सबनेट के लिए, ठीक है। और ये सबनेट हमारा रीचेबल है। अब देखते हैं सेम पॉलिसी के थ्रू हमारा ये जो दूसरा सबनेट है ये internet से रीचेबल है कि नहीं, ठीक है। तो आइए मैं चलता हूँ, सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं पीसी ऑन कर लेता हूँ, लॉग इन कर लेते हैं। ये वीडियो थोड़ा लंबा जा रहा है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, इसलिए मैं थोड़ा डिटेल में लाइव कर रहा हूँ, अदरवाइज मैं डायरेक्ट कॉन्फ़िगर कर देता। तो ये हमारा पीसी लॉगिन हो गया है। अब हम लोग क्या करेंगे, सिंपली हम लोग एडाप्टर पे जाएंगे, network, open network and sharing centre, change adapter setting, और इसका जो है हम सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, आईपी असाइन करेंगे इस पे। आईपी हमारा क्या है, one ninety two one sixty eight two dot ten, okay. Subnet two fifty five, gateway जो अगर हमारा होगा one ninety two one sixty eight two dot hundred, okay. DNS जो हम लोग यूज करेंगे eight dot eight dot eight dot eight, okay. अब ओके कर दिया मैंने। अब इस पे मैंने आईपी कॉन्फ़िगर कर रखा है। अब मैं क्या करता हूँ, इस पे ट्राई करता हूँ ग्लोबल डीएनएस पिंग करने के लिए। तो पिंग, ये वर्चुअल एनवायरनमेंट है तो थोड़ा सा डिले होता है, ये देखिए ये कुछ और होने लगा। तो चलिए मैं पिंग करके देखता हूँ, पिंग eight dot eight dot eight dot eight. तो ये क्या हो रहा है अभी देखिएगा, आपके सामने रिजल्ट आएगा। टाइम आउट आ रहा है। मैं क्या करता हूँ, मैं ट्राई करता हूँ गूगल एक्सेस करने के लिए ब्राउजर से। तो हमारा गूगल भी एक्सेस नहीं हो रहा है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें ये सेकेंड जो नेटवर्क है इसके लिए हमें firewall पे कॉन्फ़िगरेशन करना है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, राउटिंग में जाता हूँ। क्यों जाता हूँ ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अगर आप राउटिंग में जा रहे हो, स्टेटिक राउटिंग में जाओगे तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे राउटिंग ऑलरेडी इनेबल है, ठीक है। बट अगर आप इस पे डबल क्लिक करते हो और एक चीज देखते हो, जस्ट मैं आपको क्लियरिटी के लिए बता रहा हूँ, जब आप राउटिंग में जाओगे तो देखो ये कुछ भी हमारा सबनेट आए, ठीक है, तो इसमें क्या है, इसमें मैंने एनी एनी डाल रखा है, तो इसमें क्या होगा, आपका दोनों सबनेट कवर हो जाएगा।
ये VLAN 10 का सबनेट एंड VLAN 20 का, दोनों सबनेट कवर हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट ऑफ हमारा ये, ठीक है। तो राउटिंग में हमें कुछ नहीं करना है। अब हम लोग क्या करते हैं, सिंपली बैक जाते हैं, हमें जाना है पॉलिसी में। जब पॉलिसी में हम लोग जाएंगे और पॉलिसी देखेंगे, पॉलिसी ओपन करेंगे, तो पॉलिसी हमारा किसके लिए कॉन्फ़िगर है, VLAN 10 के लिए कॉन्फ़िगर है। VLAN 20 के लिए हमारा कोई पॉलिसी नहीं है, आप देख सकते हो, इसके लिए एक्सेस नहीं हो रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, VLAN 20 के लिए एक पॉलिसी बना रहा हूँ, अलाउ VLAN 20 internet. और जो हमारा VLAN 20 है ये किसके लिए यूज हो रहा है, आईटी के लिए, ठीक है। तो इनकमिंग इंटरफेस हमारा क्या हो जाएगा, आईटी VLAN 20, ठीक है। आउटगोइंग इंटरफेस क्या हो जाएगा, वैन। और हमारा सोर्स क्या रहेगा, कोई भी, क्योंकि हम लोग बाद में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। डेस्टिनेशन क्या हो जाएगा, कोई। सर्विसेज क्या हो जाएगा, कोई, ठीक है। ये हमारा पॉलिसी बन गया। मैं ओके करता हूँ, एक काम करता हूँ, उसके पहले मैं क्या करता हूँ, पीसी पे जाता हूँ और यहाँ पे मैं एक बार कंटिन्यूअस पिंग लगाता हूँ और मैं यहाँ पे अब ओके करता हूँ। ये देखिए, जैसे ही वो दूसरा पॉलिसी बना VLAN 20 वाला, हमारा जो है ये आईटी का जो पीसी है वो internet से कम्युनिकेट करने लगा, हमारा पिंग रिस्पॉन्स आने लगा। अब देखते हैं हम लोग गूगल एक्सेस करके देखते हैं दोबारा। ये देखिए हमारा गूगल भी एक्सेस हो गया। तो ये तो था हमारा VLAN पार्ट, कैसे हम लोग VLAN कॉन्फ़िगर करते हैं। अब क्या है, अब हम यहाँ पे Zone क्यों यूज करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारा दो इंटरफेस हुआ, तो हमें कितने पॉलिसी बनाने पड़े, दो डिफरेंट पॉलिसी बनाने पड़े, एक VLAN 10 के लिए और एक VLAN 20 के लिए। ऐसे ही हमारे पास अगर 10 इंटरफेस हो गए, 50 इंटरफेस हो गए, तो हमें कितने इंटर पॉलिसी बनाने पड़ेंगे, 50 पॉलिसी बनाने पड़ेंगे। तो उसको अवॉइड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, Zone जो हम लोग यूज करते हैं, Zone हम लोग इसमें ग्रुपिंग के लिए यूज करते हैं। आपको याद होगा जब पालो अल्टो में हम लोग पॉलिसी बनाते थे तो विदाउट Zone हम लोग पॉलिसी नहीं बना पाएंगे, ठीक है। बट यहाँ क्या होता है कि यहाँ हम लोगों ने विदाउट Zone भी पॉलिसी बनाया इंटरफेस के इस पे, ठीक है। बट इसमें यहाँ पे जो Fortinet पे जो यूज होता है Zone, वो क्या होता है, इंटरफेस को ग्रुपिंग करने के लिए या अदर चीजों को ग्रुपिंग करने के लिए, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, सिंपली ये दोनों जो पॉलिसीज हैं उनको मैं डिलीट करता हूँ, ठीक है। ये दोनों पॉलिसी को मैं क्या किया, डिलीट कर दिया। अब यहाँ पे कोई पॉलिसी नहीं है, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, सिंपली नेटवर्क में जाता हूँ और मैं Zone क्रिएट करने के पहले मैं क्या कर रहा हूँ, राउटिंग भी डिलीट कर रहा हूँ। नहीं राउटिंग ठीक है, चलिए राउटिंग रहने दो आप। इंटरफेस पे मैं जाता हूँ, यहाँ पे क्रिएट पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आएगा Zone. अब मैं Zone क्रिएट कर रहा हूँ, Zone हमारा क्या है, लैन Zone, ठीक है। मैं इसको नाम दे दे रहा हूँ Zone अंडरस्कोर लैन, आप जो मन करे वो नाम दे सकते हो। और इसका मेंबर कौन कौन सा रहेगा, मैं इसका मेंबर दे रहा हूँ हमारे एचआर को और हमारे आईटी इंटरफेस को, दूसरे इंटरफेस को, और जो हमारा लैन इंटरफेस है, इन तीनों को मैं ग्रुप बना दिया, ठीक है, ओके कर दिया मैं। अब देखिए जब आप नीचे देखोगे तो यहाँ पे हमारा एक लैन Zone क्रिएटेड है और उस Zone का कौन कौन सा इंटरफेस पार्ट है, हमारा लैन जो फिजिकल इंटरफेस है, फिर एच आर VLAN 10 और VLAN 20, ठीक है। तो मैंने एक Zone बना दिया, राउटिंग मेरे पास ऑलरेडी है। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे इस पे एक बार फिर से देख लेता हूँ कि हमारा जो internet है अभी भी एक्सेस हो रहा है कि नहीं। तो आप देखोगे अभी internet हमारा रिक्वेस्ट टाइम आउट आ रहा है, नहीं एक्सेस हो रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, एक कॉमन पॉलिसी बनाता हूँ दोनों के लिए। तो मैं क्या करूँगा, सिंपली पॉलिसी में जाऊँगा, firewall पॉलिसी में जाऊँगा, क्रिएट न्यू पे जाऊँगा और यहाँ पे क्या करूँगा मैं, अलाउ लैन internet, आप नाम अपने हिसाब से दे सकते हो। मैंने अलाउ लैन नेट दिया। अब इनकमिंग इंटरफेस हमारा क्या रहेगा, मैं डायरेक्ट क्या करता हूँ, Zone सेलेक्ट कर लेता हूँ। उस Zone में क्या है, उस Zone का तीनों इंटरफेस पार्ट है हमारा VLAN 10, VLAN 20, और जो हमारा आउटगोइंग इंटरफेस रहेगा वो क्या रहेगा, वैन रहेगा। मैं क्या करता हूँ, अभी सोर्स ऑल ले ले रहा हूँ, डेस्टिनेशन ऑल ले ले रहा हूँ, और जो हमारा सर्विसेज रहेगा वो भी ऑल रहेगा, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, ओके कर देता हूँ। अभी आप जैसे ही इस पे जाओगे यहाँ पे ये देखो internet एक्सेस होने लगा। अब मैं क्या करता हूँ, बीपीसी पे भी जाके एक बार ग्लोबल ये पिंग करके देखता हूँ। ये देखो यहाँ पे भी पिंग हो रहा है, मतलब हमारे एक पॉलिसी से दोनों जो ग्रुप हो रहे हैं वो internet को पिंग कर पा रहे हैं। हमें दो सेपरेट सेपरेट पॉलिसी बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप देखोगे, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो इस पॉलिसी पे ट्रैफिक भी हिट हो रहा होगा। मैं डायरेक्ट क्या करता हूँ, यहाँ से रिफ्रेश कर रहा हूँ, क्योंकि समटाइम्स ये, ये देखो 70 के भी यहाँ पे ऑलरेडी ये हुआ है, ट्रैफिक हिट हुआ है। हम लोग चलते हैं लॉग एंड रिपोर्ट में और फॉरवर्ड ट्रैफिक देखते हैं हम लोग। ये देखो ये जो 192.210 से आ रहा है, ये क्या हो रहा है, हमारा internet की तरफ ट्रैफिक जा रहा है एच टी टी पी, ठीक है। ये अला पॉलिसी कौन सा हमारा हिट कर रहा है, अलाउ लैन internet, जो हमने अभी बनाया था। अगर आप पहले का देखोगे, पहले का पॉलिसी अगर देखना चाहते हो तो मे बी एक मिनट वेट कर देख लेते हैं।
पहले का पॉलिसी भी आप देख सकते हो, उसमें हमारा पहले का जो पॉलिसी है उसको हमने डिलीट कर दिया है, इसके लिए मे भी उसका लॉग दिख नहीं रहा है। But at at the end हमारा क्या कंसर्न था, हमें internet एक्सेस करना था, जो एक्सेस हो रहा है, हमें ट्रैफिक भी दिखाई दे रहा है और हमारा जो ट्रैफिक हिट हो रहा है वो हम हमने जो पॉलिसी बनाया है उस पर हिट हो रहा है, ठीक है। मैं एक एक बार क्या करता हूँ, मैं एक बार गूगल तो एक्सेस कर लिया मैंने, मैं क्या करता हूँ यहाँ पे फेसबुक एक्सेस करके देखता हूँ। हमारा फेसबुक भी एक्सेस हो रहा है, तो हमारा internet चल रहा है। तो आपने देखा कि VLAN क्या होता है, कैसे हम लोग कॉन्फ़िगर करते हैं, और Zone क्या होता है, उसका क्या वर्क होता है इस पे आ, हमारे FortiGate firewall पे। तो आई होप आप लोग को वीडियो समझ में आ रहा होगा। प्लीज़ कमेंट कीजिए अगर इसमें और भी कुछ ऐड करना है या इम्प्रूव करना है, क्योंकि मैं रेगुलर यूट्यूबर हूँ नहीं, मैं जस्ट नॉलेज के लिए मतलब कि आप लोग को थोड़ा सा ये कर रहा हूँ। तो थैंक यू, अगर पसंद आ रहा है तो आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, and thanks for your support. जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.